आज की हमारी कविता है ghar me wapsi. कवि जो है यहाँ पर ये क्यों कह रहा है कि ghar me wapsi, क्योंकि घर तो आपका स्वयं का होता है, वहाँ पर वापसी करने का क्या अर्थ है। तो यहाँ पर कवि जो है अपने जीवन में, अपने घर परिवार में जो गरीबी के कारण परिस्थितियाँ आ चुकी हैं, जिसकी वजह से परिवार का प्रत्येक सदस्य जो है एक दूसरे से कटा-कटा सा है और उनके बीच में कोई संवाद नहीं है, बातचीत नहीं है, सिर्फ आँखों से वो एक दूसरे को जान रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। और इसी कारण जो है ghar me wapsi वो चाहते हैं, यानी हर एक सदस्य वापस वो उसी तरीके से रहने लगे, वही प्यार बना रहे, वही वो संबंध में ताजगी बनी रहे, जिससे कि जो घर में खुशहाली का माहौल है वापस आ जाए। क्योंकि गरीबी है इस वक्त, आर्थिक समस्याओं की वजह से परिवार जूझ रहा है, तो इसकी वजह से घर में हर कोई एक व्यक्ति जो है एक दूसरे से अनजान सा दिख रहा है और माहौल भी ऐसा बना हुआ है। इसी विषय को लेते हुए कविता को पूरी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। कवि कहते हैं मेरे घर में पांच जोड़ी आंखें हैं। पांच जोड़ी आंखें, जाहिर सी बात है एक व्यक्ति के पास दो आंखें होती हैं, पांच जोड़ी है तो मतलब कि यहाँ पर पांच सदस्य हैं। सदस्य आगे चल के कवि बताएंगे कि कौन-कौन से हैं। तो मेरे घर में पांच जोड़ी आंखें हैं। अब वो आंखों से ही क्यों परिचय दे रहे हैं, क्योंकि लोग आंखों ही आंखों में इशारे में जिस तरीके से बातें होती हैं, घर में लोग गरीबी की वजह से इतना परेशान हैं कि लोग परेशानी में कुछ बोल समझ नहीं पा रहे, हर कोई टेंशन में है। लोग एक दूसरे की आंखों में झांक तो लेते हैं, सबकी आंखों में समस्याएं दिख रही हैं और उन्हीं आंखों के जरिए से ये प-, जरिए से ये पता चल जा रहा है कि घर का प्रत्येक सदस्य यहाँ है तो, पर उनमें वो, अ, जुड़ाव नहीं दिख रहा है जो होना चाहिए। तो मेरे घर में पांच जोड़ी आंखें, यहाँ पर पांच सदस्य हैं, या माता है, पिता है, बेटी है, पत्नी है, इसकी चर्चा ना करके कवि कह रहे हैं मेरे घर में पांच जोड़ी आंखें, क्योंकि आंखें ही जो है वो जरिया बन चुकी हैं, तो इसलिए कवि पांच जोड़ी आंखों से बातें शुरू कर रहा है। तो ये बात यहाँ पे क्लियर हो गई होगी कि कवि ये क्यों कह रहा है पांच जोड़ी आंखें हैं, क्योंकि आंखों ही आंखों से जो है यहाँ पर लोग एक दूसरे का हाल समझ पा रहे हैं। आर्थिक समस्याओं के कारण, गरीबी की वजह से लोग इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि परेशान हैं, और परेशानी में हर एक व्यक्ति जो है किस तरीके का बिहेव करता है, घर का माहौल कैसा होता है, हर कोई जानता है। माँ की आंखें, अब एक एक करके कवि जो है एक एक सदस्य का जो उसकी आंखें बयां कर रही है वो बताएंगे। माँ की आंखें जो है पड़ाव से पहले ही तीर्थ यात्रा की बस के दो पंचर हैं। जैसे तीर्थ यात्रा पर निकली जो बस है वो जो नियत जगह है जहां आपको जाना है, उस जगह पर पहुंचने से पहले अगर उसकी दोनों आ-, दोनों जो पहिए हैं वो पंचर हो जाए, टायर जो है वो उनमें कुछ हो जाए, समस्या हो जाए, तो क्या होगा कि बस जो है रास्ते में रुक जाएगी और जगह पर पहुँचने से पहले ही जो है वो रास्ता, रास्ते में ही बस के रुकने की वजह से सारी यात्रा खराब हो जाएगी। माँ की आँखें भी जो हैं उनकी आँखों में भी वैसा ही दो, दो पंचर पहिए दिख रहे हैं। उनकी आँखें भी जो हैं समय से पहले, पड़ाव से पहले, पड़ाव क्या है, हर एक चीज़ का पड़ाव होता है, एक नियत जगह होती है। माँ की आँखें जो हैं अपने सपनों को पूरा करने से पहले ही उनकी आँखों में उन दो पंचर पहियों की तरह निराशा दिख रही है कि क्योंकि घर का जो माहौल है वो आर्थिक समस्याओं से जूझ रहा है, तो उनकी आँखों में वो निराशा का भाव दिख रहा है, इसलिए उनकी आँखें जो है तीर्थ यात्रा की बस की तरह दो पंचर पहियों की तरह दिख रही हैं। तो यहाँ पर इस बात को समझिए, बस की जो पहिए हैं वो पंचर हो गए, अब बस आगे नहीं बढ़ पाएगी। माँ की आँखों में भी वो जो आशा है, उम्मीद है कि घर में कुछ पैसे होंगे या आर्थिक समस्याओं से उबर जाएगी फैमिली, तो वो भी अपने जीवन में अब जीवन के आखिरी पड़ाव में या आप कह सकते हैं बुढ़ापे में माँ बाप को खिलाना पिलाना, उन्हें घुमाना फिराना, यही सब चीज़ें होती हैं। लेकिन आर्थिक समस्या से परिवार जूझ रहा है तो ये सब चीज़ें नहीं हो पाएँगी, जिसकी वजह से माँ की आँखों में निराशा दिख रही है। तो ये दो पंचर पहियों की तरह दिख रहे हैं, मतलब उनकी आँखों में निराशा दिख रही है। पिता की आँखों के बारे में अब कवि कहते हैं, पिता की आँखें लोह साय की ठंडी शलाखें हैं। लोह साय यानी लोहे की जो भट्टी है उसमें जो शलाखें हैं जिस पर रख कर चीज़ें बनाई जा रही हैं, तैयार की जाती हैं, जब उसमें ऊष्मा होगी ही नहीं तो वो शलाखें जो हैं ठंडी ही पड़ी रहेंगी। तो शलाखें जो हैं वो लोहे की सलाखें, तो लो लोहे की जो भट लोहा बनाने की या फिर लोहे से बनी चीज़ों की जो भट्टी बनाने की है, चीज़ें बनाने की, वो उसकी जो सलाखें हैं वो ठंडी पड़ी हुई हैं। यानी कि जो पिता हैं, पिता की जो आँखें हैं वो लोहे की भट्टी की तरह थी जिसमें ऊष्मा थी। यानी पिता जब एक उम्र में आप देखेंगे कि पिता का रौब होता है घर में, जहाँ वो अपना एक गुस्सा दिखाते हैं, तो बच्चे जो हैं उनके गुस्से के डर से बहुत सारी चीज़ें जो है वो सही समय पे और सही तरीके से करने लगते हैं। लेकिन अब वो अपने उम्र के इस पड़ाव पर हैं कि उनकी ये जो लोहे की भट्टी की समान जो उनमें ऊष्मा थी वो अब ठंडी पड़ चुकी है, यानी वो अब शांत हो गए हैं। और यानी इसका अर्थ ये है कि उनमें अब वो जोश नहीं रहा है, लोह साय की ठंडी सलाखें हो गई, यानी उसमें वो अब उनमें वो जोश आँखों में नहीं दिख रहा है।
उम्र होने की वजह से उनकी आंखों में वो अब उष्मा नहीं है, वो गुस्सा नहीं है जिसकी वजह से पिता के डर से जो है चीज़ें सही तरीके से हुआ करती थी, ये चला करती थी। अब बेटी की आंखों के बारे में कह रहे हैं कवि, बेटी की जो आंखें हैं वो मंदिर में दीवट पर जलते घी के दो दिए हैं। मंदिर में दीवट पर दिया रखने का स्थान। तो बेटी की जो आंखें हैं वो किस तरीके से है, उसकी दोनों आंखें जलते हुए घी की घी घी के जो दिए होते हैं उसकी तरह जो है उन उसकी आंखें बेटी की दिख रही हैं। अब घी के दिए जो है क्या साइन देते हैं, घी के दीजे दिए जो है हमें रोशनी देते हैं। तो ऐसे ही बेटी की आंखें जो हैं वो घी के दिए के समान है, तो उसकी आंखों में भी आशाएं हैं, उम्मीद है, क्योंकि अभी वो छोटी है, उसने अभी जीवन नहीं देखा, घर में जो हो रही समस्याएं हैं वो उनको अच्छी तरीके से नहीं समझती, तो उसके आंखों में अभी उम्मीद है। अभी अज्ञानता के कारण उसकी आंखों में उम्मीद बाकी रह गई है। तो अज्ञानता के कारण उम्मीद और आशा उसकी आंखों में रह गई, इसलिए वो उसकी जो आंखें हैं, किसकी, बेटी की जो आंखें हैं वो दिए के समान प्रज्वलित है। उसकी आंखों में आशा और उम्मीद जो है अभी भी है कि बहुत कुछ अच्छा होगा, बहुत कुछ इंजॉइंग लाइफ आगे होगी। अब पत्नी की आंखें कैसी हैं? पत्नी की आंखें आंखें नहीं हैं, वो आंखें जो हैं उसकी आंखें नहीं हैं, उसकी आंखें जो है मेरे लिए हाथ है जो मुझे थामे हुए है। यानी कि कवि को ऐसा महसूस होता है कि जो पत्नी की आंखें हैं वो आंखें नहीं, कहने का अर्थ है आप, आपके आसपास बहुत से ऐसे लोग होंगे जो सिर्फ आपकी नज़रों से आपकी परेशानियों को समझ लेते हैं और आपके साथ आपका आप, आपका हाथ थामे हुए रहते हैं और आपके हर कदम पर मदद करते हैं। यहाँ पर जो कवि है उसको अपनी पत्नी की आंखें जो है वो हाथ के समान लग रही है जो उसको थामे हुए है, पकड़े हुए है, मुश्किल मुश्किल से मुश्किल राहों में भी उसके उसका साथ दिए हुए है और उसके साथ साथ कदम से कदम मिलाकर चल रही है। वैसे तो हम स्वजन हैं, करीब हैं, बीच की दीवार के दोनों ओर, क्योंकि हम पेशेवर गरीब हैं। अब कवि कह रहे हैं कि वैसे हम लोग बहुत ही अच्छे स्वजन हैं, स्वजन बहुत अप, अपने हैं, हम सब एक दूसरे के बहुत करीब हैं, पर जो हमारे बीच में अब गरीबी की जो दीवार आ गई है उसकी वजह से जो है हम इस तरीके से हो गए हैं, या घर का माहौल ऐसा हो गया है कि हमारे बीचों बीच जो है वो गरीबी की दीवार आ गई है। यानी कि गरीबी की वजह से घर में समस्याएं हैं, परेशानियां हैं, जिसकी वजह से लोग कतरा रहे हैं एक दूसरे से। तो वैसे हम लोग स्वजन हैं और करीब भी हैं, यानी हमारे परिवार में बहुत प्यार है और रिश्तों की डोर से बंधे भी हुए हैं।
लेकिन जो हमारे बीच में दीवार, अब यहाँ पर दीवार जो है गरीबी की है। अब गरीबी की दीवार का यहाँ पर क्या मतलब होगा? गरीबी की दीवार का मतलब ये है कि गर, इसकी वजह से परिवार में लोग एक दूसरे से कतरा रहे हैं, परेशान हैं। प्यार है लेकिन लोग उसे जाहिर नहीं कर रहे हैं और वो गरीबी जो है वो दीवार बन गई है जिसकी वजह से प्यार जाहिर नहीं कर पा रहा है परिवार अपना। रिश्ते हैं लेकिन खुलते नहीं हैं और हम अपने खून में इतना भी लोहा नहीं पाते कि हम उससे एक ताली बनवाते और भाषा के भुन्ना सी ताले को खोलते। परिवार में सबको पता है कि शुरू से ही कविता में कवि ये बताते चले आ रहे हैं कि आर्थिक समस्या की वजह से परिवार के लोग इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं, बातें नहीं कर रहे हैं और ये समस्या बनी हुई है घर में। तो रिश्ते तो हैं लेकिन खुलते नहीं हैं, यानी खुलकर किसी से कोई वार्तालाप नहीं कर रहा, संवाद नहीं हो रहे, खुलकर पेश नहीं हो रहे, पेश नहीं हो रहे, बात नहीं कर रहे, परेशान है। और हम अपने खून में इतना भी लोहा नहीं पाते कि हम, लोहा का मतलब यहाँ पर क्या है कि हिम्मत, लोहा जैसे कि मजबूती के साइन के लिए यूज़ होता है, तो हम में इतना भी अपनी इतनी भी हिम्मत नहीं रह गई है। परिवार में हर व्यक्ति जो है इतना परेशान है कि अब उनमें इतनी भी हिम्मत नहीं है कि वो उतना भी लोहा नहीं। अब एक सीन जो यहाँ पर कवि लिख रहे हैं उसको पहले समझते हैं, फिर इसमें जो हिडन मीनिंग है वो समझते हैं। कवि कह रहे हैं हमारे खून में इतना भी लोहा नहीं है कि हम उससे एक ताली बनवाते, यानी कि एक ताला बनवाने के लिए जो है उसका ताली बनवाने के लिए एक लोहा होना चाहिए हमारे पास, लेकिन वो नहीं है। तो अब जब वो नहीं है तो वो ताली कैसे बनेगी? तो वैसे ही कवि कह रहे कि हम में इतनी भी हिम्मत नहीं रह गई है कि हम एक ताली बनवाएं और जो भाषा के भुन्ना सी, यानी कि ताले में जो जंग लग जाता है, भुन्ना सी मतलब जंग लगना यानी बंद हो जाना, उस ताले को खोल पाते। चाबी नहीं बनवा पा रहे हैं जिससे कि हम उस ताले को खोल पाएँ, यानी कि हमें इतनी हिम्मत नहीं है कि घर में जो संवादहीनता फैल गई है, यानी कि लोग परेशान होने की वजह से परेशान होकर एक दूसरे से संवाद नहीं कर रहे, इंटरेक्ट नहीं कर रहे, उसको हम फिर से शुरू कर सकें। तो इस तरीके से कवि जो हैं वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि लोग इंटरेक्ट नहीं कर रहे, एक दूसरे से बातें नहीं कर रहे, सिर्फ एक दूसरे की आंखों में झांक लेते हैं, देख रहे हैं कि सब परेशान हैं। तो इसी की वजह से वो कहते हैं कि हमें इतना, हमारे खून में अब इतना भी लोहा नहीं रह गया है कि हम एक ताली, यानी आप कह सकते हैं चाबी, तो वो भी नहीं बनवा सकते जिससे कि ताला होगा और उसकी चाबी होगी तो चाबी से उसको खोला जाएगा ताला, तभी जो है कहीं आपने किसी चीज़ को लॉक कर रखा है तो वो खुलेगा। तो फिर उसके बाद कवि जो है ये कह रहे हैं कि ताला जो है यानी कि हमें इतनी हिम्मत नहीं है, इतना लोहा नहीं है कि उस लोहे से हम एक चाबी बनवा ले और चाबी के ज़रिए जो जंग लगा ताला है उसे खोल ले। यानी कि हमें अगर थोड़ी सी हिम्मत होती तो हम थोड़ी बहुत तो बात करना शुरू करते, जिससे कि परिवार में इंटरेक्शन बढ़ता और लोग थोड़ा सा परेशानी से उबर पाते। लेकिन ये सब चीज़ें नहीं होने पा रही हैं। तो इसलिए अब आप यहाँ पर जो है आ, समझ रहे होंगे बात को कि किस तरीके से लेखक जो है लोहा, ताली और भुन्ना से ताले के ज़रिए जो है एक बात कहना चाह रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, बात को बढ़ाते हैं। रिश्तों को सोचते हुए आपस में प्यार से बोलते कहते कि ये पिता हैं, ये प्यारी माँ है, यह मेरी बेटी है। पत्नी को थोड़ा अलग करते, तू मेरी हमसफ़र है। हम थोड़ा जोखिम उठाते, दीवार पर हाथ रखते और कहते ये मेरा घर है। यानी इतनी हिम्मत तो हमें होनी चाहिए कि घर में अगर समस्याएं हैं तो क्या हुआ, समस्या के बाद घर परिवार भी है और उसमें खुशी भी बनी रहनी चाहिए, रिश्तों में जो है जिंदा दिली भी होनी चाहिए। और इतनी हिम्मत हो कि हम रिश्तों को सोचते हुए, यानी घर में हमारे बहुत से लोग हैं जो सदस्य हैं घर के, उनके बारे में सोचते हुए और उनके बारे में सोचने के सोचने के साथ साथ जब हम ये सोच पाए कि इन परेशानियों से इतर भी एक ज़िंदगी है, तो उन रिश्तों को सोचते हुए आपस में प्यार से बोलते, यानी आपस में हम प्यार से बोलते, उन रिश्तों की फ़िक्र करते हुए, सोचते हुए का मतलब फ़िक्र करते हुए, जब हम रिश्तों के बारे में अपने फ़िक्र करते तो उनसे आपस में प्यार से बोलते और कहते कि ये मेरे पिता हैं, ये प्यारी सी माँ है और ये मेरी बेटी है। और पत्नी को थोड़ा विशेष यहाँ पर महत्व देते हुए बताते कि ये तो मेरी हमसफ़र है, तू वो मेरी हमसफ़र है, यानी कि मेरे साथ हर कदम मिलाकर चलने वाली, हर समस्या में मेरे साथ खड़ी रहने वाली है, हमसफ़र है। और थोड़ा सा जोखिम और उठाते और दीवार पर हाथ रखते और कहते ये मेरा घर है, और दीवारों पर हाथ रखकर ये भी बताते कि ये मेरा घर है। इस तरीके की जो समस्याएं हैं इनसे उबर कर हम रिश्तों के बारे में सोचते, सिर्फ समस्याओं के बारे में ना सोचकर रिश्तों के बारे में जब सोचते हम थोड़ा आगे निकलकर हिम्मत जुटाकर, तो हम अपने रिश्तों की फ़िक्र करते हुए ये बताते प्यार से कि ये मेरे पिता हैं, ये मेरी माँ है, ये मेरी बेटी है और ये मेरी हमसफ़र है। और इस दीवार पर हाथ रखकर ये कह सकते कि ये मेरा घर है, ना कि ये कहते कि मेरे घर में पांच जोड़ी आंखें हैं। तो कवि जो है ये ओवरऑल यहाँ पर यही समझाना की कोशिश कर रहे हैं कि शुरुआत में तो जैसे उन्होंने बताया कि मेरे घर में पांच जोड़ी आंखें हैं, और ये क्यों कह रहे हैं, क्योंकि घर में समस्या है, आर्थिक समस्या है, जिसकी वजह से लोग इंटरेक्ट नहीं कर रहे, बातें नहीं कर रहे, आंखों ही आंखों में बस देख रहे हैं कि घर में लोग हैं और खा रहे हैं, पी रहे हैं, डेली रूटीन कर रहे हैं, लेकिन वो जिंदा दिली नहीं रह गई है। तो वो कह रहे हैं कि समस्या से उभर कर रिश्तों के बारे में सोच कर जब हम आ, इतनी हिम्मत से कह सके कि मेरे पिता है, मेरी माँ है, ये मेरी बेटी है, और पत्नी के लिए कह सके ये मेरी हमसफ़र है, और दीवारों पे हाथ रख के कह सके कि ये मेरा घर है, तो समस्याओं से इतर भी एक ज़िंदगी होती है जिसको भी जिसको भी वक्त देना चाहिए और उसको सामने रखना चाहिए। घर के लोगों को उस समस्या से उबर कर एक दूसरे से इंटरेक्ट करना चाहिए, वो आंखों में आशा और उम्मीद बनाए हुए रखे रहना चाहिए। I hope कि कविता आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी और लाइन टू लाइन explanation देकर यहाँ पर पूरी कोशिश की गई है कि कविता अच्छे से समझ में आए। कविता बहुत ही ईजी है, बहुत ही आ, आप कह सकते हैं सरल शब्दों में लिखी हुई है, लेकिन कहीं-कहीं थोड़ा इसका एक हिडन मीनिंग भी जो है, कविता तो होती इसीलिए कि उसके हिडन मीनिंग्स के साथ जो है अपने थॉट कवि प्रेजेंट कर सके, वो ही चीज़ें हमें मेनली समझनी होती हैं। तो यहाँ पर पूरी तरीके से समझाने की कोशिश की गई है। I hope कि आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी और आपको यूज़फुल लग रही है वीडियो, आपकी हेल्प कर रही है, तो ज़रूर इसे लाइक।